कैलिफॉर्णिया लंबे समय से सुखे के बीच अब वाइल्ड फायर की मार को छेल रही है जी हाँ कैलिफॉर्णिया की जंगलों में आग थतक रही है सदन कैलिफॉर्णिया एंकलेव के 20 घर जलकर पूरी तरीके से खाक हो चुके है आग की चपेट में कई मेंचन भी आए है वही 900 घरों से लोगों को एवैकुएट किया गया है और फायर फायर्फायटर्स लगातार आग बुचाने की कोशिशे कर रही है वही कैलिफॉर्णिया की आग का असर लास वेकस पर देखने को मिल रहा है दूसरी तरफ पानी बचाने की मोहिम तेज हो चुकी है देखिए स्पेशल रिपॉर्ट वाइलफायर जोके फ्यूल हुई है एकसीडिंगली ड्राइब रश के कारण ने घेरा सर्दन कैलिफॉर्णिया के इंखलेव लगूना नेगुएल को इस वाइलफायर में तबा हुए हैं करीब 20 से ज़्यादा घर और जल गया है करीब 200 एकर्स का एरिया जिसके कारण फोर्स हुए हैं इवाक्यूएशन्स जबकि कोई इंजुरीज रिपोर्ट नहीं हुई है याद रहे के ये ब्लेज यनी के आग लगी है कोस्टल फाइर एरिया में और रैपिडली स्प्रेड कर गई है स्टी ब्रिजिस में सबर्बन ओरिज्ज काउंटी कम्यूनिटी की आफ्टर्नोन विंच के कारण लगूना नाइगवेल हिल्टॉप सिटी है जिसमें करीब 65,000 लोग रहते हैं और इंजॉय करते हैं स्पेक्टाकुलर ओशन व्यूज जस्ट इनलेंड फॉम दे सिटी ओफ लगूना बीच जो की करीब 50 माइल्स है साउथ ओफ लोस एंजलेस के दूसरी तरफ, ड्राउट स्ट्रिक इन लास वेगस ने डिकलेयर कर दी है वार वाटर वेस्ट पर याद रहे कि निवाड़ा का डेकेज लॉंग ड्राउट इंटेंसिफाई हो गया है क्योंके वाटर लेवर्स लेक मेड में जो के सप्लाई करती है पानी निवाड़ा, कालिफोनिया, एरिजोना और न्यू मेकसिको को इस समय आल टाइम लो पर है और अब वाटर मैनेजमेंट अथारिटीज पीछे जा रही हैं रेजिदेंस के जो के जान बूच कर वेस्ट करती हैं पानी देने के लिए ग्रास को इस समय ओफिशल्स स्ट्रेस कर रहे हैं गोल पर के एजुकेट किया जाए जनता को ना के पनिश किया जाए के वेस्ट ना करें पानी कि समय थारीज को ना कर रहे हैं एज लाहे हैं खीछिजे को जाए खाती ख जान अटेंगे जाए जाए जह जाती हैं टाज है जाफिजे को अज़ आए टाना को य्यादी को बहीं तूचिजे हैं प्सक्राइए जाचिजे ओूटू एजब